ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं मैं एस्मा अग्रवाल आज के सिटी हेल्थ के इस एपिसोड में। आज के हमारे इस एपिसोड में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Dr Prakash Mishra, जो कि एक senior consultant ENT head and neck surgeon हैं और आज हमसे वो बातचीत कर रहे हैं थायराइड और गले के कैंसर के बारे में। तो डॉक्टर मिश्रा, ब्रेक में जाने से पहले आपने हमें बताया कि थायराइड का कैंसर क्या है और किस तरह से ये खतरनाक रूप ले सकता है यदि समय पर इसका इलाज नहीं करवाया जाए और यदि पेशेंट इसके प्रति जागरूक नहीं है। लेकिन इलाज की संभावनाएं आज के इस मॉडर्न मेडिकल वर्ल्ड में बहुत सारी मौजूद हैं और ख़ासकर जब हॉस्पिटल्स Apollo Spectra जैसे हॉस्पिटल्स हों तो इलाज की संभावनाएं और भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि यदि थायराइड कैंसर डायग्नोस होता है तो उसके लिए इलाज की क्या-क्या संभावनाएं मौजूद हैं।
एक लाइन में जवाब देना चाहूँगा, जो कि आपने इतना अच्छा प्रश्न पूछा है, इतना सटीक है, तो उत्तर भी सटीक ही है। अगर आपको डायग्नोसिस हुआ है कि आपको थायराइड कैंसर है,
जी।
वो इलाज, वो चिकित्सा जिससे कि आप पूर्ण रूपेण ठीक हो जाएंगे, उसका नाम है पूरी तौर से पर्याप्त रूप से सर्जिकल ऑपरेशन करवाना।
जी, यानी कि किसी दवाइयों में कहीं उलझने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ उस गांठ को निकलवा दीजिए।
इससे कम अगर आपने कुछ किया, ना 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 ना, वेस्ट कर रहे हो अपना टाइम, टाइम वेस्ट हो रहा है। वो गांठ थायराइड का ऑपरेशन करवाना चाहिए। पर मेरा शब्द, मेरी भाषा को आपने शायद ध्यान नहीं दिया। मैंने कहा कि पर्याप्त रूप से और पूरे रूप से, इसको अंग्रेजी में अगर कहूं, early, adequate and appropriate initial thyroidectomy is the treatment of choice.
यानी
क्या बोला मैंने? इनिशियल, जो पहली सर्जरी हुई है वही बचाएगी। अगर किसी ने दूसरे ने कर दिया और अब हो गया, अब आप करने जा रहे हो, सॉरी, ये न्याल नहीं करेगा। वो पहले वाली करती तो करती, अब आपने बिगाड़ दिया मामला। अब आपकी इफ्स एंड बट्स लग गए।
हम्म, हम्म।
नहीं समझ पा रही हूँ मेरी बात। पहली सर्जरी जो करता है उसके हाथ में पूरा काम है, वो कर सकता है कंप्लीट, बस बस बस, वो तो आपको सही कर देगा।
यानी कि उसी वक्त पूरा जो है वो निकलवा देना चाहिए।
पर उसने कर दिया, फिर साहब उसमें रह गया और उसमें वो वापस हो गया और उससे आवाज चली गई, तो आप फिर आए दूसरे के साहब हम आपके पास आए हैं करिए। तो अब आशा ये है कि भाई अच्छा काम तो वो करेगा अपनी तरफ से, पर मजबूरी ही यही है कि अब संभावना उतनी नहीं है बचने की जो पहले वाले के हाथ में थी, अब घट गई संभावना। सेकंड सर्जरी को इतना सफलता नहीं है, फर्स्ट वाले को है।
यानी ये भी बहुत जानने योग्य और महत्वपूर्ण होने वाली बात है।
तो इनिशियल एडिक्वेट, भाषा समझिए, initial adequate and appropriate surgery पुराने जमाने में थायराइड सर्जरी क्या कहते हैं? सब टोटल थायराइडेक्टमी बंद है। इस शब्द का नाम ही थायराइड की मीटिंग्स में नहीं लिया जाता। सब टोटल पूरे में से थोड़ी सी छोड़ करके। No no no, you either do lobectomy और do total thyroidectomy, never do sub to. ये क्यों करते थे कि वो एक बोलने की नस होती है जो थायराइड के बिल्कुल पीछे से बगल से गुजरती है।
हम्म, हम्म।
अगर आप शरीर की एनाटॉमी से अच्छी तरह वाकिफ नहीं है, पूरी संभावना है वो कट जाएगी। उसके कटने के बाद आपकी आवाज़ भर्रा जाएगी या उसके कटने के बाद आपको खाने में तकलीफ होने लग जाएगी। अगर ये दो समस्याएँ हो जाती तो सर्जन क्या करते थे, जो अनुभव कम रहता था या जिनको अपनी एनाटॉमी पर इतना भरोसा नहीं था, तो वो उधर की थायराइड को छोड़ देते थे, वही छोड़ो अंदर अंदर ही,
ओके, और वो एक हम्म,
तो वो आवाज़ तो बच गई लेकिन थायराइड छूट गई। अब जो थायराइड उसमें वापस से हो जाएगा, वापस से हो जाएगा, वो दूसरा सर्जन कहेगा यार ऑपरेट करना पड़ेगा, लेकिन जब उसमें वापस से हो गई तो वो अब नस को पकड़ लेगा कैंसर, तो अब आपको जान के नस काटनी पड़ेगी,
और कैंसर एक ऐसी बीमारी है जो बिल्कुल।
और पहले वो, वो बचा के कर सकता था। तो इसमें एक खास बात होती है, इसको बोलते हैं recurrent laryngeal nerve. Thyroid surgery में रिकरेंट लेरिंजियल नर्व काटना अ, जो है एक कॉम्प्लिकेशन है, और ये कान नाक गले के डॉक्टर से तो इसकी आशा नहीं की जा सकती, या कम है, इंसान तो कोई भी गलती कर सकता है, लेकिन जो आपके एक्सपर्टीज पर है कि आप कैसा कर सकते हो, तो आप उसको बचा सकते हो।
जी। हम्म, हम्म।
रिकरेंट इसके वेरिएशंस होते हैं अलग अलग, उसमें सब में तो ऐसे थी, आज इसमें ऐसे, तो इसमें ऐसे तो गई।
बिल्कुल।
आपको अनुभव होना चाहिए कि क्या क्या होती थी।
हाँ, हर बॉडी यूनिक होती है, हर किसी का एक अलग-अलग,
हाँ, ऐसा नहीं होता है। मेडिसिन में दो और दो चार तो होते हैं 98%, पर दो परसेंट में दो और दो पांच भी होते हैं, दो और दो तीन ही रह जाते हैं।
बिल्कुल। और यहाँ अनुभव जो है वो बहुत ज़्यादा
वो बता देता है कि यहाँ तीन है कि यहाँ पांच होने वाला है।
बिल्कुल, और उस चीज़ को हैंडल करना भी आसान होता है एक अनुभवी सर्जन के लिए।
ओ यस, ओ यस, ओ यस, ये अनुभव, अनुभव से आता है, ये तो स्पष्ट बात बोल रही हूँ आप, I agree entirely. तो मेरा कहने का यही मतलब है कि उसका एक ही दी ट्रीटमेंट है कि initial adequate appropriate thyroid surgery. Appropriate thyroid surgery क्या होती है? सब टोटल थायरॉयडेक्टमी जो पुराने जमाने में होती थी वो अब बिल्कुल नहीं होती है। अब या तो लोबेक्टमी होती है, जैसे कि जल्दी पकड़ लिया, बहुत पूरी थायराइड निकालने की कोई जरूरत नहीं है, आधी से ही काम चल जाएगा, चल जाता है।
जी।
लेकिन अगर 40 साल से ऊपर है तो टोटल कम निकाला तो यू आप उसकी मजाक कर रहे हैं उसकी जिंदगी से,
फिर आपको कुछ भी चांस नहीं, बिल्कुल, आपको चांस बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए,
बिल्कुल सब टोटल नहीं, डर के मारे रिकरेंट लेरिंजियल लग, लग जाएगी तो थोड़ी सी छोड़, नो, रिमूव एंटायरली।
आपको कंप्लीटली उसको रिमूव करना पड़ेगा।
यस,
जी। तो ऐसे में फिर जैसे कि आपने बताया कि जीवन बचने की संभावनाएँ तो पूरी तरह से होती ही हैं।
हंड्रेड परसेंट मैंने कहा adequate appropriate initial surgery is curative
बिल्कुल। और ये सुविधा आज मौजूद है।
पर वो इसमें दुविधाएँ रह जाती हैं, तब मामला बिगड़ता है। अगर इनिशियल सर्जरी हुई लेकिन और वो बैठा नहीं मामला, तब तो मामला बिगड़ गया। अब कंसीक्वेंसेस दूसरी होंगी। अब वो भाषा मेरी वैलिड नहीं है कि आप थायराइड सर्जरी थायराइड का कैंसर हुआ और आपको कुछ नहीं बिगड़ा, अब तो बिगड़ेगा सब।
यानी कि यहाँ पर एक अनुभवी डॉक्टर और एक अच्छे हॉस्पिटल की, जो कि पूरा सशक्त एक हॉस्पिटल हो, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है।
सब ये हैं, हॉस्पिटल में ऐसा कोई अफलातून नहीं है। आप देखो एसएमएस हॉस्पिटल ऐसा बेसिक हॉस्पिटल होता था, जबकि कई जो आप लोगों को प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो चीज़ें आप लोगों को बहुत सुलभ और सरलता से उपलब्ध हैं, एसएमएस हॉस्पिटल में कल्पना तक नहीं थी उनकी।
बिल्कुल। वो तो खैर बहुत सारे चेंजेस आए हैं।
सरकार पैसे ही नहीं देती, सरकार पैसे ही नहीं देती थी।
जी।
नाम नहीं लूँगा, मेरे डिपार्टमेंट को मैं हेड था, चार लाख का बजट एक साल का, क्या खरीदने में आता है चार लाख?
लेकिन आजकल के प्राइवेट हॉस्पिटल्स में इन सुविधाओं की तो कमी बिल्कुल भी नहीं है।
<laughs> प्राइवेट डॉक्टर अपनी जेब से चार लाख खर्च कर देता है।
बिल्कुल, इन सुविधाओं की कमी नहीं है और कहीं ना कहीं इसका जो फ़ायदा है वो मरीजों को और समाज को मिल रहा है।
खूब है प्राइवेट हॉस्पिटल में I think I don't think anybody is short of it, सब कर सकते हैं, उसकी सुविधा नहीं, पर अनुभव होना चाहिए इस बात का।
बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत ज़रूरी है क्योंकि हॉस्पिटल्स आपको बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर दे सकते हैं, लेकिन जो सर्जन्स के हाथों में
Yes, Apollo Spectra has excellent, let me add a feather here in my Apollo Spectra has everything up to the mark. इनका ऑपरेशन थिएटर है टॉप क्लास, इनका मतलब सारी सुविधाएँ जो है बिल्कुल एब्सोल्युटली ए वन
बिल्कुल, यानी मरीजों के लिए एक प्लस पॉइंट और एक बहुत अच्छा ऑप्शन मौजूद है कि किसी भी तरह की ऐसी समस्या के लिए उनके पास एक अच्छा हॉस्पिटल और आप जैसे एक अनुभवी डॉक्टर, दोनों दोनों चीज़ें मौजूद हैं।
है, है, है। हाँ, अनुभव तो पहली चीज है, अनुभव तो अनुभव तो पहली सर्जरी में पहली चीज है। अगर अनुभव नहीं है, और आपको बता दूँ जैसे कि कई कई चीजें होती हैं, कई एक तो जनरल सर्जन ऑपरेट करता है और एक स्पेसिफिक सर्जन ऑपरेट कर, बहुत अंतर होता है इसमें।
बिल्कुल बिल्कुल, ये तो बात बिल्कुल सही है।
स्पेसिफिक सर्जन को तो उसकी एक एक सेल का पता है कौन सी चीज कहाँ से जा रही है, जनरल सर्जन को पता नहीं, पकड़ के काट दे, कट गई तो वो नीचे नर्व कट गई, जा बिना देखे। ये सब ट्रिक्स हैं। ऐसे गायनी में जो गायनेकोलॉजी की जो एक्सपर्ट सर्जन्स होती हैं, they are expert, they know their field. ये बात अलग है उससे निकली तो they are not that expert, पर उसके फील्ड में तो she is expert.
Very expert, true.
But if you go to general तो थोड़ी जनरली आउटलुक होगा, जनरली ट्रीटमेंट होगा, एंड then generally आशा की जा सकती है उससे।
एक डॉक्टर मिश्रा, एक मेरे जहन में एक सवाल आ रहा है आपसे पूछने के लिए कि जैसे कि आपने बताया थायराइड कैंसर में किसी गले की ग्रंथि में कहीं आपको एक गांठ सी लगती है, तो क्या गले का कैंसर और थायराइड का कैंसर, इन दोनों के सिम्टम्स मिलते जुलते ओवरलैपिंग सिम्टम्स होते
पूछिए पूछिए। हम्म। हाँ। बहुत बहुत अलग हैं, बहुत बहुत अलग हैं, आपस में कोई कंफ्यूजन की संभावना ही नहीं है।
जी।
गले का कैंसर माने, अगर आपका तात्पर्य इस बात से है कि स्वर यंत्र का कैंसर, तो वो अलग कहानी है।
जी।
स्वर यंत्र माने जो बोल रहा हूँ आवाज आ रही, ये ये वोकल कॉर्ड का, या वोकल कॉर्ड के ऊपर, वोकल कॉर्ड के नीचे, वोकल कॉर्ड के साइड में, या वोकल कॉर्ड के ढक्कन पर, एपिग्लॉटिस पे, किसका, जो जहां हो उसका।
वोकल कॉर्ड। हम्म हम्म। जी।
जैसे वोकल कॉर्ड के बगल में होगा तो उसको बोलते हैं पायरिफॉर्म फोसा। वो पायरिफॉर्म फोसा खाने के नली का मुंह है, तो अगर उसका हो जाएगा तो खाना जाने में तकलीफ होगी, खाना खाएंगे तो दर्द होगा, निगलेंगे तो।
हम्म हम्म। हम्म
और कभी-कभी आवाज़ तो ठीक है लेकिन यहाँ दर्द होता है साहब,
हम्म हम्म।
और नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं दवाई लो आपकी, टालता जाता है मामला। फिर आवाज़ भर,
और गले का दर्द तो एक ऐसी जनरल सी टर्म हो गई आजकल, खराश होना, बिल्कुल।
हाँ, और आवाज़ भर्रा जाती है कैसे कैसे, आपकी आवाज़ भर्रा जाती है अगर बोलने का कैंसर हो आवाज़ का।
हम्म
एपिग्लॉटिस का तो खांसी आएगी, खांसी में खून आएगा, आवाज़ भर्रा जाएगी, खाना निगलने में तकलीफ होगी, ये सब बातें होती।
हम्म हम्म हम्म।
और एक होता है टॉन्सिल का कैंसर, यूं ही दिखता सामने, मुंह खोल के देखो, अरे ये तो बाहर है गांठ, अंदर दिखता है टॉन्सिल, उसका कैंसर दिखता है सामने।
यानी टॉन्सिल्स जो हमारे, हम्म हम्म।
तो आप कहते हैं नहीं, दवाई ले, उसका कुछ नहीं, उसको you have to take a biopsy.
और यहाँ भी सिम्टम्स जो होते हैं वो कुछ इसी तरह के, बोलने में तकलीफ या खाने में तकलीफ, दर्द बहुत ज़्यादा होगा, मतलब किसी भी तरह का डिस्कम्फर्ट है अगर हम कहें तो उन्हें अवॉइड नहीं करना चाहिए।
टॉन्सिल वाले में तो दर्द होता है खाना खाने में, हाँ हाँ। जीभ का कैंसर जीभ में होता है, आप थोड़े दिन तो टालते रहते हो टालते रहते हो, फिर डॉक्टर के पास जाते हो, कभी डायग्नोसिस नहीं हो पाता, ये सब चीज़ें डिले करती हैं इनको।
जी। एज एन ENT सर्जन आपने बहुत सारे केसेस देखे हैं डॉक्टर मिश्रा, तो आपको क्या लगता है कि प्रिवेंशन किस तरह का लेना हम सबके लिए ज़रूरी होता है जिससे कि चांसेस रिड्यूस हो जाएं थायराइड या uh, गले के कैंसर के? आपको क्या लगता है, कोई ऐसी चीज़ आप बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
अगर आप 40 साल से ऊपर उम्र वाले हैं, अव्वल तो पहले वालों को भी ध्यान रखना चाहिए, अगर आप 40 साल से ऊपर उम्र वाले हैं तो आपको खाना निगलने में, बोलने में अगर तकलीफ़ है तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें, कान नाक गले वाले से।
जी बिल्कुल।
ऐसे लोग जिसने गला देखा ही नहीं, खोल कर दवाई लिख दी, नहीं ऐसे से नहीं,
जनरल फिजिशियन के पास ना जाके आप ent
उसके पास जाए जो देखे अंदर मेरे को क्या है, देखे, बिना देख के गोली लिखाने नहीं जाए।
बिल्कुल।
वो गले में दर्द हो, निगलने में दर्द हो, बोलने में आवाज़ भर्रा जाए, थायराइड पर थोड़ी स्वेलिंग हो, या कुछ भी नहीं, बस यूं ही दर्द होता है यूं ही, that is also quite enough. और कुछ नहीं साहब, एक छोटी सी गांठ है, वो गांठ बताएगी आगे क्या क्या है।
गांठ तो एक बहुत ही अलार्मिंग वर्ड।
एक जरा सा दर्द है, बहुत दिनों से है, मैं ध्यान नहीं, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखें।
जी।
आवाज़ भर रहा जाए, खाने में तकलीफ हो, गांठ हो जाए गले में, खा, खांसी में खून आ जाए, अनवांटेड खांसी खांसी होती जा रही है, अन अनडिजायर्ड खांसी खांसी होती जा रही है, ऑल these things, ये सब ट्रबलसम चीज़ें।
जी। तो डॉक्टर मिश्रा, आज आपने यहाँ आके हमें जो ख़ास जानकारी दी है, खासकर थायराइड कैंसर और गले के कैंसर को लेकर, मुझे लगता है बहुत ज़्यादा अवेयरनेस अभी हमारे समाज में नहीं हुई है, एक्सेप्ट कि वर्ड कैंसर सुनते ही लोगों के कान थोड़े से खड़े हो जाते हैं और किसी भी तरह की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हो तो उन्हें कहीं ना कहीं दिमाग में रहता है कि इसको दिखा लो, एक बार चेक करा लो। लेकिन मेरे ख्याल में बहुत सारे हमारे दर्शकों को ये भी नहीं पता होगा कि ये कैंसर का एक रूप भी हो सकता है, यानी छोटी छोटी सी चीज़ें।
हम्म। एक बात और जोड़ना चाहूँगा कि अगर आपका डॉक्टर आपको ये कहता है कि आपको कैंसर है तो ये बात सत्य है, उसने डायग्नोस करके बता दिया आपको, लेकिन ध्यान रहे वो उसी समय आपको ये भी बता सकता है कि अगर ऑपरेशन होगे तो तुम ऐसे बचोगे जैसे रोग नहीं था।
जी बिल्कुल। जी
प्रेडिक्शन भी कर सकता है, अपना डायग्नोसिस भी सुनो और अपना प्रोग्नोसिस भी सुनो।
बिल्कुल। यहाँ आप निराश ना हो सुन के।
निराश मत हो, अगर जान बच सकती है तो कोशिश करो बचाओ। इतना हताश होकर के घर में बैठ जाओगे तो आप नहीं बच पाओगे।
मुझे लगता है ये यहाँ पर अ, मेरा एक वो रहता है हमेशा ही, मुझे लगता है कि सिटी हेल्थ में हम ये बिल्कुल
तो अपने डॉक्टर से डायग्नोसिस सुनो तो पूछो मेरा प्रोग्नोसिस क्या है, ये आपका अधिकार है, ये बोलना चाहता
हाँ बिल्कुल, क्योंकि ये एक शब्द कैंसर ऐसा है जिसे सुनते ही हम कहीं ना कहीं सुनते ही निराश हो जाते हैं, बिना ये जाने कि इसका इलाज भी संभव है, पूरी तरह से इसे बिल्कुल खत्म किया जा सकता है।
हाँ। यस यस, ऐसे बिल्कुल ठीक क्योर हो सकते हो।
बिल्कुल।
मैं ये नहीं कह रहा सभी हो सकते हैं, पर आप अपने डॉक्टर से पूछो कि मेरा प्रोग्नोसिस क्या है अब, तो बता देगा आपको।
क्या है, बिल्कुल
इसलिए निराश मत हो, बचोगे आप।
जी बिल्कुल। आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर मिश्रा कि आज आपने यहाँ आकर हमें जो जानकारियाँ दी हैं, जो जागरूकता आज आपने अ, हमें दी है, हमारे दर्शकों को दी है, वो खासकर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और इसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगी।
Thank you, thank you.
तो दर्शकों, आज के हमारे इस एपिसोड में हमने Dr Prakash Mishra से जाना कि किस तरह से गले का कैंसर और थायराइड का कैंसर प्रॉब्लम भी हो सकता है और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, किस तरह से जागरूकता होनी चाहिए और किस तरह से इलाज संभव है, मौजूद है, ज़रूरत है तो सिर्फ आपकी जागरूक होने की, यानी कि आप अवेयर रहे अपनी बॉडी की छोटी-मोटी चेंजेस की तरफ भी। तो आज के एपिसोड में बस इतना ही। अगले वीक हम फिर होंगे हाजिर। तब तक के लिए हम चाहेंगे आपसे कि आप रहें स्वस्थ, चुस्त और तंदुरुस्त। नमस्कार।